वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए एपिसोड में। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दो, जो कि प्रश्नावली एक पॉइंट एक का है। क्वेश्चन नंबर दो में कुल ई तक प्रश्न दिए गए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच प्रश्न दिए गए, दो का पाँच। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो में क्या पूछा गया है, सही स्थानों पर अल्प विराम लगाते हुए संख्यांकों को लिखिए। मतलब ये जो हमें वाक्य के रूप में संख्या दी गई है, पहले इसे क्या करना है, संख्या के रूप में लिखना है, फिर उसमें क्या है, सही जगह पे कोमा लगाना है। यहाँ पर नहीं पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय पद्धति के अनुसार लगाना है या तो भारतीय पद्धति के अनुसार, इसलिए हम क्या करेंगे, भारतीय पद्धति के अनुसार यहाँ पर कोमा लगा देंगे। तो देखिए यहाँ क्या है, तैतालीस लाख। पहले यहाँ क्या करेंगे, इस पीरियड यहाँ पर जो लिखा गया है पद्धति, उस आवर्त को लिखेंगे। इकाई दहाई सैकड़ा, एक इकाई आवर्त में आता है। फिर देखिए यहाँ तैतालीस लाख है, तो तैतालीस लाख में लिखेंगे, लाख में लिखेंगे, लाख आवर्त हो गया। फिर क्या है, दस हजार, फिर हजार आवर्त हो गया। फिर क्या हो गया यहाँ पर, इकाई आवर्त, इकाई इकाई आवर्त हो गया यहाँ पर। अब देखिए क्या है, तैतालीस तिहत्तर लाख, तिहत्तर लाख है, तो तिहत्तर को लाख के नीचे लिख देंगे। और देखिए पचहत्तर हजार, पचहत्तर को हजार के नीचे लिख देंगे। तीन सौ सात, तीन सौ सात, ये हो गया ये संख्या। अब देखिए इस संख्या को अगर लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, तिहत्तर, तिहत्तर कॉमा पचहत्तर कॉमा तीन सौ सात, इस प्रकार से लिखेंगे। ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। उसी प्रकार से देखिए ये हो गया ए हमारा। उसी प्रकार से बी देखते हैं, यहाँ क्या है, नौ करोड़ है, लाख के बाद क्या आता है करोड़, तो नौ एक ही संख्या है तो नौ लिख देंगे। अब देखिए नौ करोड़ पाँच लाख, सिर्फ पाँच लाख बोला गया है, लाख में दो अंक होते हैं तो इसीलिए पाँच लिख देंगे, एक अंक हो गया और एक जीरो आगे लगा देंगे तो दो अंक हो गया। अब अब देखिए दूसरा क्या है, पाँच नौ लाख, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस, सिर्फ इकतालीस है यहाँ पर। देखिए इकतालीस भी दो अंकों की संख्या है, इकतालीस लिख दिए। अब इस इसमें भी क्या करना है, तीन अंक बनाना है, तो एक जीरो आगे लिख देंगे, हजारवें स्थान पर कुछ नहीं दिया गया है तो दो जीरो यहाँ पर लिख देंगे। तो देखिए हो गया अब नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। अब इस संख्या को क्या करना है, अल्प विराम लगाना है, इसमें कोमा लगाना है। अल्प विराम को अंग्रेजी में कोमा भी बोलते हैं। नौ अल्प विराम जीरो पाँच अल्प विराम दो जीरो फिर अल्प विराम जीरो चार एक, ये लिख लिख दिया। ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया बी का। उसी तरह से देखिए तीसरा सी संख्या क्या है, C question, question number C, सात करोड़, सात करोड़ हो गया, करोड़ के नीचे लिख देंगे बावन लाख, बावन को यहाँ पर लिख देंगे बावन लाख इकतालीस हजार, इकतालीस को हजार के नीचे लिख देंगे इकतालीस हजार। उसी प्रकार से देखिए तीन सौ दो, यहाँ पर क्या है तीन सौ दो, तो तीन सौ दो लिख देंगे। अब इस संख्या को क्या करना है, अल्प विराम के, अल्प विराम तो यहाँ भी हम लगा दिए, इसी संख्या को यहाँ पर लिख देंगे सात कॉमा बावन, सात कॉमा बावन कॉमा इकतालीस कॉमा तीन सौ दो, ये हो गया हमारा आंसर। उसी प्रकार से चलिए क्वेश्चन नंबर डी देख लेते हैं। डी में क्या है, अंठावन मिलियन। देखिए यहाँ मिलियन में लिखा गया है, तो ये संख्या किसमें लिखा गया है, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में। तो पहले क्या करेंगे, इस संख्या को यहाँ पर लिखेंगे अंठावन मिलियन, इकाई हजार, हजार। अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में हर एक आवर्त में तीन संख्या होता है। कितना संख्या, तीन संख्या। ये हजारवें आवर्त हो गया तो ये क्या हो जाएगा, ला मिलियन वाला आवर्त हो जाएगा, मिलियन। अधिकतम क्या है, मिलियन, फिर हजार, फिर इकाई, इकाई, ये हो गया, यही संख्या है। अब देखिए क्या अंठावन, अंठावन मिलियन है, ये क्वेश्चन नंबर डी है, अंठावन मिलियन, मिलियन के जगह पे अंठावन लिख देंगे। अब देखिए अंठावन मिलियन चार सौ, चार सौ तिहत्तर, चार सौ तेईस हजार, चार सौ तेईस हजार, तो यहाँ लिख देंगे चार सौ तेईस हजार। अब इकाई स्थान पर भी तीन संख्या होगी, चार सौ तेईस हजार दो सौ दो, दो सौ दो, ये हो गया। अब इस संख्या को पूर्ण पूर्ण रूप से लिख देते हैं यहाँ पर अंठावन कॉमा चार सौ तेईस कॉमा दो सौ दो दो सौ दो, ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। उसी प्रकार से चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर। दो का लास्ट क्वेश्चन है ई, जो कि यहाँ पर देखिए तेईस लाख, तेईस क्या कहाँ पर लिखना है, लाख के नीचे लिखना है, तेईस लाख के नीचे देखिए तेईस लाख लिख दिए। अब देखिए तेईस लाख तीस हजार दस, तीस हजार के नीचे और यहाँ पर क्या लिखना है, दस, दस क्या है, इकाई स्थान पर है, ये सिर्फ दो अंक का, दो अंकों की संख्या है, इसलिए यहाँ पर क्या करेंगे, तीन अंक बना देंगे। अब यहाँ पर देखिए इसको सटा कर लिख देंगे तेईस लाख तीस हजार दस, ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर। चलिए मिलते हैं एक नए सवाल के साथ, क्वेश्चन नंबर तीन, जो कि अगले एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, वंदे मातरम।